हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ आपके अपने YouTube channel a l Academy में। दोस्तों, आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वह है nazm subah azadi, जिसका मुसन्निफ़ है फ़ैज़ अहमद फ़ैज़। दोस्तों, इससे पहले हम लोगों ने नज़म मुफलिसी को मुकम्मल तौर पर पढ़ लिया था। आज हम लोग सुबह आज़ादी के बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों, क्लास में आगे बढ़ने से पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं इस चैनल के माध्यम से उर्दू भाषा की मुकम्मल तैयारी करा रहा हूं, जिसका टारगेट है नब्बे प्लस स्कोर करना। ठीक है दोस्तों, तो चलो आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं। सुबह आज़ादी। दोस्तों, नज़म को पढ़ने से पहले इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं कि इस नज़म के ज़रिए फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ क्या कहना चाहते हैं। दोस्तों, आज़ादी के सुबह फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ बहुत ही मायूस हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि ये वो चाहते थे कि जब अंग्रेज़ों से मुल्क आज़ाद हो जाए तो हम लोग इस मुल्क में एक साथ रहेंगे, एक साथ सुकून और चैन के साथ रहेंगे। लेकिन होता है क्या दोस्तों, जब देश आज़ाद हो जाता है तो देश क्या होता है, तकसीम हो जाता है, मुल्क तकसीम हो जाता है, हिंदुस्तान अलग हो जाता है, पाकिस्तान अलग हो जाता है। तो फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ को जो है ना बहुत ही मायूस होता है, बहुत ही तकलीफ़ होती है, दर्द होता है। तो इस दर्द को इस नज़म के ज़रिए बयान किया है। तो दोस्तों, इस नज़म को अच्छे तरह से पढ़ेंगे, एक एक लाइन को अच्छे तरह से समझेंगे और इसमें बहुत सारा ऐसा लफ्ज़ भी दिया हुआ है जो बहुत ही मुश्किल है, मैं उसका माने बता देता हूँ, आप उसको लिख लीजिएगा। और फिर फिर इस नज़म को पढ़ने के बाद बाद में इस नज़म का खुलासा बता दूंगा, तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलो दोस्तों, नज़म को शुरू करते हैं। ये दाग दाग उजाला, ये शब गुज़ीदा सहर, वह इंतज़ार था जिसका, ये वो सहर तो नहीं। शब मने रात, गुज़ीदा के माने दोस्तों डसना, और सहर के माने सुबह। तो यहाँ कह रहा दोस्तों, जिस सुबह का हम लोगों का इंतज़ार था, ये वो सहर नहीं, ये तो वो सुबह नहीं है। लग रहा है कि इस सुबह को किसी नागिन ने, है ना, काली नागिन ने डस लिया है, इसलिए ये उजाला क्या है दोस्तों, दाग दाग लग रहा है। ये वो सहर तो नहीं जिसकी आरज़ू लेकर, आरज़ू ने तमन्ना, चले थे यार के मिल जाएगी कहीं ना कहीं। यानी हम लोग ये सोच कर चले थे कि हम लोगों को एक सुकून वाला, एक आराम वाला, है ना, सुबह मिल जाएगा, लेकिन दोस्तों ये वो सुबह नहीं लग रहा है। कौन सा सुबह दोस्तों? जब मुल्क तकसीम हो रहा था। ठीक है। फलक के दश्त में तारों की आखिरी मंजिल, कहीं तो होगा शब सुस्त मौज का साहिल। फलक मने आसमान दोस्तों, दश्त मने जंगल।
और मौज के माने दोस्तों लहर होता है और साहिल के माने किनारा। यानी दोस्तों ये जो आसमान के जंगल है और तारों की आखिरी मंजिल है, तो कहीं ना कहीं जाके ये सब जो है ये रात जो है सुस्त पड़ जाएगी। ठीक है, कहीं तो जाके रुकेगा सफ़ीना ए गम दिल, जवां लहू के पुरअसरार शाहराहों से। यानी दोस्तों कहीं जाकर ये जो दिल में गम है, दर्द है, कहीं तो जाके ये रुकेगी। क्योंकि दोस्तों जब अंग्रेज़ था उस वक्त भी क्या होता था दोस्तों, बहुत तकलीफ़ होता था। आज़ाद हो गया फिर भी क्या हो रहा था दोस्तों, दिल में बहुत ही तकलीफ़ हो रही है, बहुत ही दर्द हो रहा है, तो कहीं तो जाकर रुकेगी, उसी के बारे में बता रहा है। चले जो यार तो दामन पे कितने हाथ पड़े, यानी जब हम लोग चले तो कितनी मुश्किल का सामना करना पड़ा। दियार हुस्न की बेसब्र ख्वाब गाहों से, दियार के मतलब घर होता है, हुस्न मैंने खूबसूरती। पुकारती रही बाहें बद, बदल बुलाते रहे, बहुत अजीज़ थी लेकिन रुके सहर की लगन। दोस्तों यानी बहुत ही अजीज़ थी लेकिन रुके सहर यानी वो सुबह का जो सिमता था दोस्तों वो क्या हुआ, बदला बदला हुआ लगने लगा। बहुत ही करी था, करी मैंने पास, बहुत ही करी था हुसैनानी नूर का दामन, नूर मैंने रोशनी। सुबक सुबक थी तमन्ना दबी दबी थी, सुबह सुबक यानी हल्का हल्का, तमन्ना मैंने आरज़ू करना। सुना है हो भी चुका है फिराक जुल्मत नूर, सुना है हो भी चुका है विसाल मंजिल गम, मंजिलो गाम। दोस्तों फिराक मैंने जुदाई, जुल्मत मैंने तारीकी होता है और नूर मैंने रोशनी, यानी सुना है हो भी चुका है तारीकी और रोशनी की जुदाई। सुना है हो भी चुका है विसाल मंजिल गाम, यानी मंजिल व गाम के माने से फासला, यानी फा-, मंजिल और फासला की मुलाकात भी हो चुकी है। बदल चुका है बहुत अहले दर्द, अहले दर्द का दस्तूर, नशात वसल हलाल व अज़ाब हिजर हिराम हराम। दोस्तों यहाँ पर नशात के माने खुशी है, वसल के माने मुलाकात, ठीक है दोस्तों, यानी खुशी की मुलाकात। हलाल हराम की ज़िद है, तो यहाँ हलाल के माने क्या दोस्तों, दुरुस्त। अज़ाब के माने तकलीफ़, हिजर के माने जुदाई, और हराम के माने दोस्तों यहाँ गुनाह नहीं है, यहाँ हराम का माने गुनाह भी होता है और हराम के माने क्या होता है दोस्तों, बड़ी भी होता है, ठीक है। तो यहाँ जो हराम का जो मीनिंग लिया गया है वो क्या लिया क्या लिया है दोस्तों, है ना, अज़मत या बड़ी, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर कहने का मकसद ये है कि नशात, है ना, नशात वसल हलाल व अज़ाब हिजर हराम, यानी जो खुशी की मुलाकात थी वो तो दुरुस्त है, लेकिन जो तकलीफ़ यानी अज़ाब, जो तकलीफ़ है वो बहुत ही बड़ी जुदाई है। हिजर में जुदाई, जो तकलीफ़ है दोस्तों वो बहुत बड़ी जुदाई की तकलीफ़ है। जिगर की आग नज़र की उमंग, उमंग माने जोश, जिगर की आग नज़र की उमंग दिल की जलन, किसी पे चारा हिजरा का कुछ असर ही नहीं। चारा हिजरा के माना दोस्तों जुदाई का इलाज, यानी जुदाई का इलाज किसी के पास नहीं है, क्योंकि सब है ना एक दूसरे को क्या हो रहा है दोस्तों, कोई मुल्क हिंदुस्तान में रहना चाह रहा है, कोई दूसरे मुल्क में जाना चाह रहा है, यानी पाकिस्तान में तकसीम हो रहा है, उसी को बयान कर रहा है। आगे देखते हैं। कहाँ से आई निगार सबा किधर को गई, अभी चिराग सरे राह को कुछ खबर ही नहीं। निगार मैंने दोस्तों महबूब और सबा मने हवा, यानी वो मोहब्बत वाली हवा कब आई और कब चली गई खबर भी नहीं हुई है, ठीक है दोस्तों। अभी गिरानी शब में कमी नहीं आई, गिरानी मने बोझ, सब मने रात, निजात दीदा व दिल की घड़ी नहीं आई, यानी दोस्तों जो बोझ वाली रात थी, परेशानी वाली रात थी, अभी उसमें कोई कमी नहीं आई है और वो घड़ी भी अभी नहीं आई है जिसमें दिल को क्या हो जाए दोस्तों, निजात मिल जाए। निजात के माने छुटकारा, है ना, तो वो घड़ी अभी भी नहीं आई है जिसमें दिल को छुटकारा मिल जाए। आगे बोले दोस्तों, चले चलो कि वो मंजिल अभी नहीं आई, यानी अभी रुकना नहीं है, अभी और चलना है क्योंकि वो मंजिल अभी नहीं आई है। तो दोस्तों ये nazm subah azadi यहीं पर ख़त्म होता है दोस्तों। और इसके बाद हम लोग इस नज़म का जो ख़ुलासा है उसको बता देते हैं, बहुत ही अच्छी तरह से बता देंगे दोस्तों, क्योंकि वो पढ़ने से आपको और अच्छी तरह से समझ में है ना आ जाएगी। तो चलो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। nazm subah azadi का खुलासा, ठीक है दोस्तों। nazm subah azadi फ़ैज़ की मशहूर नज़म है। इस नज़म को फ़ैज़ ने अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में आज़ाद नज़म की हैयत में लिखा था। इस नज़म में तक़सीम हिंद की वजह से जो लाखों लोगों की उम्मीदों का खून बहा, उसकी बेहतरीन तर्जुमानी मिलती है। तो दोस्तों हम लोगों ने जान लिया कि उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद नज़म की हैयत में लिखा था, और किस लिए इस नज़म को लिखा था दोस्तों, तो तक़सीम हिंद की वजह से लिखा था। आगे बढ़ते हैं।
नज़म सुबह आज़ादी में फ़ैज़ कहता है कि हमने जिस सुबह के इंतज़ार में कई सदियों से जिस राह पे चलकर, जो उम्मीद, जिस आरज़ू के तहत हमने अपनी जानों को कुर्बान किए, हमने अपनी आराम गाहों में आराम नहीं बल्कि सब सुख चैन सारी ऐशो इशरत इस वास्ते निसार कर दिया। निसार यानी है ना, अपने ऐशो इशरत को क्या कर दिया दोस्तों, है ना, त्याग दिए। ये जो ग़ुलामी की काली रात है, जो जुल्म का खौफनाक रास्ता है, कभी ना कभी इसकी सुबह होगी, कभी ना कभी हम आज़ादी की खूबसूरत मंजिल को पाएंगे। लेकिन जब हमको आज़ादी मिली, जब वह सुबह आई जिसका इंतज़ार हमने बड़ी बेसब्री से किया था, जिस सुबह को पाने के लिए हमने सब कुछ कुर्बान कर दिया, उस सुबह का उजाला दागदार निकला, है ना दोस्तों, जिसमें इस नज़म में कहा गया था कि काली नाग ने डस लिया है उस सुबह को। उस सुबह को सियासत की काली नागिन ने डस खाया है। ये वह सुबह नहीं थी जिसका इंतज़ार हमें सदियों से था, सालों से था, ये वो सुबह नहीं है। आगे देखते हैं दोस्तों, नज़म सुबह आज़ादी के आखिर में फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ कहते हैं, वह प्यारी सुबह की हवा जिसका इंतज़ार हमें सदियों से था, जिसकी तमन्ना, जिसकी आरज़ू में हम बेचैन थे, वह कब आई और चली गई कुछ खबर नहीं, बल्कि वह जो ग़ुलामी, जुल्मत, दहशत भारी रात थी उसमें कमी नहीं आई। ठीक है दोस्तों, अभी भी सुकून, निजात, खुशी की घड़ी नहीं आई है, अभी भी वो मंजिल नहीं आई जिसकी हमें तलाश थी, अभी भी हमको आगे बढ़ना है जब तक वह प्यारी सुबह की खूबसूरत हवा, जब तक निजात और सुकून की मंजिल नहीं आती, हमें आगे बढ़ते रहना है। तो दोस्तों ये नज़म सुबह आज़ादी था जिसको हमने मुकम्मल तौर पर पढ़ लिया है। इस हमको यकीन है कि दोस्तों आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों अगर ये क्लास अगर अच्छा लगा हो तो क्लास को ज़रूर लाइक कीजिएगा दोस्तों और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुक्रिया।